नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। आज सुबह सुबह Patna Junction के पास आग लगने की एक बड़ी घटना हुई है और यह पूरी घटना Patna Junction के पास स्थित गोलंबर के पास के एक बहुमंजिली इमारत में हुई है और घटना के बाद से अफरा तफरी का माहौल बढ़ा हुआ है। दरअसल Patna Junction जहां के आसपास काफी सघन आबादी है, काफी भीड़ भाड़ वाला इलाका है और यहां बड़े स्तर पर लोग सुबह सुबह पहुंचते हैं, उसी Patna Junction के पास के एक बिल्डिंग में सुबह सुबह आज आग लगने की यह घटना हुई और देखते ही देखते आग ने बहुमंजिली इमारत को अब पूरी तरीके से अपने चपेट में ले लिया और कुछ समय में ही पूरे इलाके में अफरा तफरी का माहौल मच गया। जो घटना हुई, इस घटना के बारे में बताया जा रहा है कि जिस बिल्डिंग में आग लगी है इसका नाम patna किराना स्टोर वाली ये बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग में बड़ी संख्या में जो आस आप जो भीड़ है वह सुबह से ही यहाँ आसपास जुड़ जाती है। बड़े स्तर पर यहाँ जो फुटकर विक्रेता हैं वह भी आसपास रहते हैं। इसके अतिरिक्त वहाँ आमने बगल में पार्किंग स्टैंड होने के कारण आसपास लोगों का आवागमन भी जारी रहता है। इसके अतिरिक्त Patna Junction होने के कारण वहां पर जो आने वाले यात्री होते हैं उनकी भी अच्छी खासी तादाद यहीं से गुजरती है। तो ऐसे में आग की लपटें देखने के साथ ही लोगों में अफरा तफरी का माहौल मच गया, या कहें कि एक तरीके से पूरे इलाके में हड़कंप जैसी स्थिति मच गई। और उसके बाद इस आग की घटना के बारे में बताया जा रहा है कि आग के कारण Patna Junction के पास जो पूरे का पूरा इलाका है वहां पर काफी देर तक वो स्थिति काफी बेकाबू जैसी दिखी और आग के कारण कुछ लोग इसके चपेट में भी आए हैं। हालांकि उनके बारे में बताया जा रहा है कि यह मामूली तरीके की घटना है, लेकिन आग ने बिल्डिंग को बड़ी ही तेजी से पूरी तरीके से अपने चपेट में लिया और उस दौरान बिल्डिंग में कुछ लोग लोगों के भी मौजूद होने की खबर बताई जा रही है। दरअसल जहां पे आग लगी है, अगर आप इस इलाके को देखिएगा तो ये Patna Junction के ठीक सामने जो patna गोलंबर है उस गोलंबर के बगल वाली यह बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग में बड़े स्तर पर जो वहां पर आसपास के होटल्स और अन्य प्रकार के यहाँ पर वाणिज्यिक और व्यावसायिक प्रतिष्ठान हैं। तो ऐसे में आग की लपटें देखने के साथ ही जो अगल बगल की दुकानें थी उन लोगों ने भी अपनी दुकानों का शटर गिरा दिया। आसपास के जो होटल्स थे उनमें से भी एक तरीके से कहें तो अफरा तफरी का माहौल मच गया और जो भी वहां पे लोग थे वो भी तेजी से बाहर निकल गए। और पूरी घटना के बाद दमकल और पुलिस की टीम ने वहां पर पहुंच करके अब आग को काबू पाने के लिए अपना अभियान शुरू किया है, लेकिन आग की लपटें इतनी तेज हैं कि उसे काबू करने में दमकल कर्मियों के भी पसीने छूट रहे हैं। दरअसल हम आपको बताएं कि इन दिनों patna सहित पूरे bihar में गर्मी का प्रकोप चल रहा है, लू की स्थिति बनी हुई है, तापमान भी 42 डिग्री तक पहुंच रहा है। तो ऐसे में जो तेज गर्मी है, इस गर्मी के दौरान पूरे राज्य में अलग अलग जगहों पर अगलगी की घटनाएं काफी तेजी से हो रही हैं और इन्हीं घटनाओं के बीच अब Patna Junction पर आग लगने की ये बड़ी घटना हुई है, जिसमें आग लगने के कारण जिस बिल्डिंग ने को आग ने अपनी चपेट में लिया है उस बिल्डिंग में कुछ लोगों के भी मौजूद होने की खबर बताई जा रही है। और आग के बाद जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है रेस्क्यू के लिए, उस रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान पूरे होटल को अपने कब्जे, कहें कि जो दमकल कर्मी हैं उन्होंने उसे जाकर के और चारों तरफ से वहां पे जो भी मौजूद लोग थे उन सबको वहां से बाहर हटाया गया है। साथ ही साथ जिन लोगों के अंदर फंसे होने की बातें कही जा रही थी उन लोगों को भी सुरक्षित निकालने के लिए तमाम तरीके के सुरक्षा उपाय किए जा रहे हैं। और अफरा तफरी वाले माहौल में वहां पर आग को नियंत्रित करने के लिए दमकल के कर्मी लगातार आग को नियंत्रित करने के लिए उसमें पानी बरसा रहे हैं। लेकिन जो आग है, जो बिल्डिंग है, जिस जैसा मैंने आपको बताया कि एक बहुमंजिली इमारत है और इमारत बहुमंजिली होने के कारण आग पर को नियंत्रित करने के लिए इस जो इलाके में जहाँ की काफ़ी भीड़ भाड़ वाला इलाका होने के साथ ही ट्रैफिक की काफ़ी समस्या है, सकरी पूरे जो इलाके हैं वहाँ पर काफ़ी भीड़ भाड़ रहती है, इलाका भी काफ़ी सकरा है, तो ऐसे में वहाँ पे दमकल कर्मियों को भी आग पर काबू पाने में कई प्रकार की परेशानी आ रही है। लेकिन इन सबके बीच आग को नियंत्रित करने और वहाँ पे किसी प्रकार का जो जानमाल का नुकसान है वह कम से कम हो और जो लोग अगर आग की चपेट में आए हैं तो उन्हें सुरक्षित बाहर निकाल कर तत्काल उनका उपचार कराया जाए, इन सब को लेकर के अब दमकल के कर्मी पूरी मुस्तैदी के साथ वहां पर लगे हुए हैं। तो Patna Junction पर लगी इस भीषण आग की और क्या अपडेट्स आते हैं हम आपको सब कुछ बताएंगे। बने रहे News4Nation के साथ।